है welcome back, I am Dharmendra sir from DSL institute, doctor Mukherjee Nagar, Delhi. आज आपके लिए बहुत बढ़िया क्लास लाया हूं। बस देखना यह है कि सुधीर is An honest, कुछ सेंटेंस देखो और देखो Sudhir is an honest right होगा या Sudhir is a honest right होगा। मुझे पता है ना कि आप एक क्वेश्चन देख रहे हो कि Sudhir is an honest sir ये वाला राइट होगा, Sudhir is a honest sir ये वाला गलत होगा। आप भी गलत, ये दोनों ही गलत होगा। सुधीर is An honest ये भी गलत, सुधीर ऑनेस्ट ये भी गलत। अब कहो सर ऐसा कैसे हुआ सर, आज तक तो हमने यही पढ़ा ऑनेस्ट के पहले एन लगाते हैं, ऑनेस्ट पहले ये नहीं लगाते, तो एन बोला तो सही होगा ना सर। ना बेटा ना, ऐसी गलती ना करना, ये दोनों ही गलत है। क्यों सर? क्योंकि ऑनेस्ट के पहले एन नहीं लगता। क्यों? हमने तो आज तक यही पढ़ा कि भाई ऑनेस्ट में तो एन आता ही आता है। तो पहले यही तो समझना है कि आर्टिकल तुमने पढ़ा तो रट्टा रटाया पढ़ा या आर्टिकल का कॉन्सेप्ट भी पता है। आज मैं आपको आर्टिकल का वो कॉन्सेप्ट दूंगा कि आज के बाद ऑनेस्ट के पहले एन नहीं लगाओगे, ये मेरा वादा है। आप दिखाते हैं करके, बस लगे रहो, देखो आराम से वीडियो को। आपने स्क्रीनशॉट ले लिया ना, तो सुधीर is An honest नहीं, सही कैसे होगा? अब दोनों में से ए हटा दो, अब सेंटेंस सही हो गया, सुधीर is honest और सुधीर is honest, ना article a आएगा ना ही article An आएगा। लेकिन ऐसा क्यों हुआ, इस पे हम चर्चा करते हैं और देखते हैं कि भाई ये बात सत्य है क्या, हमने ऐसे ही बोला। आज आप हजारों लोगों से मिलना, आप इस वीडियो को हजार लोगों को शेयर करो और उससे पूछो कि Sudhir is an honest right है कि रॉन्ग है, और आज ही आप सीखोगे, बशर्ते आप उस आर्टिकल के कंसेप्ट को जानो कि आर्टिकल होता क्या है। देखो मैं आपसे बात कर रहा हूं कि आर्टिकल, आप पहले बात को ध्यान दो, हम लोग आर्टिकल पढ़ते हैं, अक्सर ध्यान देते हैं भाई कि आर्टिकल क्या है। तो आप सुनते होगे article a यहाँ लगाओ, एन वहाँ लगाओ, द वहाँ लगाओ, दी वहाँ, ये आप पढ़ते रहते हो। लेकिन अगर वो किसी ने पढ़ा कि आर्टिकल होता क्या है। अब एक बात मुझे बताओ, हम लोग कहते हैं कि इस घर में बहुत सारे आर्टिकल्स बिक रहे हैं, तो क्या a an the बिक रहे हैं क्या? नहीं ना। क्या हुआ? सामान, यानी इस घर में सामान बिक रहे हैं, तो आर्टिकल का हिंदी सामान भी होता है, राइट। दूसरा हमने कहा कि फलाने आर्टिकल के तहत उस व्यक्ति को फांसी दी गई, फलाने आर्टिकल के तहत, तो क्या a an the के तहत फांसी दी गई? नहीं ना। तो आर्टिकल का मतलब, आर्टिकल मतलब अनुच्छेद भी होता है, आर्टिकल मतलब अनुच्छेद भी होता है। हमने कहा कि फलाने आर्टिकल की फांसी दी गई तो अनुच्छेद। हमने कहा हिंदू का एक आर्टिकल है, पढ़ लेना, तो हिंदू का आर्टिकल है, ध्यान देना, हिंदू का आर्टिकल। तब यहाँ पे आर्टिकल का मतलब क्या है? तो आर्टिकल मतलब सामान, आर्टिकल अनुच्छेद, और आर्टिकल का मतलब हमने कहा हिंदू का एक आर्टिकल पढ़ लेना, तो हिंदू का आर्टिकल, तो आर्टिकल मतलब क्या हुआ? लेख। हमने बोला कि हिंदू का आर्टिकल पढ़ना तो लेख कह सकते हो, यानी कोई चीज लिखा हुआ है तो उसे भी आप आर्टिकल कह सकते हो। तो आर्टिकल सामान, आर्टिकल अनुच्छेद, आर्टिकल लेख। तो आर्टिकल का मतलब इतने पार्ट होते हैं। आर्टिकल का मतलब ये हिंदी नहीं होता, तो आर्टिकल सामान, किसका सामान भाई? तो ध्यान देना, Article is nothing, it's the part of adjective. Basically जो आर्टिकल चैप्टर है यह एडजेक्टिव का भाई है। अब एडजेक्टिव का एक नेचर होता है कि एडजेक्टिव कभी अकेले नहीं आता। आर्टिकल जब भी आता है, एडजेक्टिव जब भी आता है, तो अब उसके बाद कोई ना कोई नाउन होता है। बिना नाउन का कभी भी आर्टिकल नहीं होता, बिना नाउन का कोई भी एडजेक्टिव नहीं होता। जैसे सर हम एग्जाम्पल पर देखो, हमने एग्जाम्पल दिया, समझना आप बड़े आराम से, बचपन से पढ़ रहे हो, राम आम खाता है, राम ईट्स मैंगो लिखा हमने। अब मुझे बताओ मेरे बच्चे कि राम ईट्स मैंगो राइट है कि रॉन्ग है? तो राम ईट्स मैंगो रॉन्ग है। क्यों सर? क्योंकि राम ईट्स, समझना आराम से, राम ईट्स मैंगो क्या है बाबू? नाउन। एक बात ऑलवेज ध्यान रखना, मैंगो नाउन है और नाउन का प्रयोग कभी भी अकेले नहीं करते, जब भी करते हैं तो ना आर्टिकल के साथ करते हैं। कॉमन नाउन है मैंगो, मैंगो एक नाउन है, नाउन है जिसको गिन सकते हो। तो कोई भी नाउन जो काउंटेबल हो, कौन सा कहा? काउंटेबल, वह नाउन कभी अकेले नहीं आता, आर्टिकल आता ही आता है। हजार लोगों से डिस्कस करो, मेरे यहाँ क्लास कर रहे हो ना आप, मेरा वीडियो देख रहे हो ना, हजार लोगों से डिस्कस करो, हजार लोगों से पढ़ो और फिर पूछो कि मैंगो के पहले राम आम खाता है, राम it's mango right है कि रॉन्ग है, आपको जवाब मिल जाएगा। तो राम it's a mango तुम्हें कहना पड़ेगा। क्यों सर? एक आम खाता है ना बाबा ना, एक आम खाए हजार काम खाए उससे मतलब नहीं है, राम it's a mango ही होगा। क्यों सर? क्योंकि मैंगो नाउन है और नाउन बिना आर्टिकल के नहीं होता, यानी नाउन है तो एडजेक्टिव चाहिए ही चाहिए। अब जा कॉन्सेप्ट ध्यान दो, हमने कहा कि राम it's a mango होगा। अब ध्यान दो, इसका मतलब यह हुआ कि अगर तुम आर्टिकल का प्रयोग करना चाहते हो तो इसके बाद नाउन लगाना ही पड़ेगा, अगर नाउन नहीं लगाया तो सेंटेंस गलत होगा। मतलब अगर तूने बॉय का यूज करना है तो बॉय से पहले चाहे article a लगाओ चाहे article the लगाओ, ये बात की बात है, लेकिन इतना पता है कि आर्टिकल आएगा ही आएगा। ठीक है, आर्टिकल आएगा ही। तो हमने कहा कि आर्टिकल जब भी आएगा, पहला कॉन्सेप्ट है, आर्टिकल जब भी आएगा तो नाउन आएगा ही आएगा। जैसे बॉय लिखा हमने तो बॉय लिखा तो ए बॉय the boy कुछ भी करो आर्टिकल आएगा ही आएगा। ये ध्यान रखना है कि चाहे बोले अ बॉय is reading या बोले the boy is reading, आपको आर्टिकल लगा के ही बोलना पड़ेगा, बिना लगाए बोलो गलत हो जाएगा। अगला कॉन्सेप्ट देखिए फटाफट। तो हमने कॉन्सेप्ट दिया, वो कॉन्सेप्ट बात करते हैं। अब जो हम लोग ऑनेस्ट की बात कर रहे थे, कॉन्सेप्ट नंबर टू, हमने आर्टिकल लगाया, ध्यान देना आर्टिकल, इसके बाद बीच में आ गया एडजेक्टिव, इसके बाद नाउन आ गया। समझना, मैं आर्टिकल का वो कॉन्सेप्ट दे रहा हूं कि र-, र-, article plus adjective plus noun. अब ध्यान दो कि article plus adjective plus noun. अब यहां ध्यान दो कॉन्सेप्ट क्या कहता है। हमने यहां पे मान लो कि ये तुम्हारे दादाजी हैं, समझना कॉन्सेप्ट, ये मान लो <clears throat> grandson, ये ग्रैंडफादर ग्रैंडसन, ये दादाजी <clears throat> और इसके पोता।
दोनों गए घूमने बाजार, बाजार घूमने गए, राइट। अब घूमने गए बाजार, अब रास्ते में क्या हुआ कि दोनों जाते, अब ये लड़का जाता इनके पीछे, अब पीछे जा, जा तो रहा था, लेकिन बीच में अचानक दूसरी गली से एक मोटू आ गया। अब मोटू लग गया, इस बीच में आ गया। अब इस लड़का जो था ये चल रहा था दादा के पीछे, आ गया मोटू के पीछे। अब बताओ कि जब मोटू के पीछे आया है तो ये लड़का काम इसका कर रहा है किसका कर रहा है? तो काम तो सर इसी का कर रहा है, लेकिन ये फॉलो कर रहा है मोटू को, यानी कि फॉलो किसको कर रहा है? मोटू को। काम किसे कर रहा है? इसका। तो ये दादाजी कौन है? नाउन। ये छोटू कौन है? आर्टिकल। ये मोटू कौन है? एडजेक्टिव। यानी आर्टिकल काम किसका करता है? नाउन का। किसके पहले आया? आर्टिकल के पहले। साउंड किसका लेगा? एडजेक्टिव का। जैसे यहाँ ध्यान दो, हमने इस एग्जाम्पल दिया राम इज, आर्टिकल लगाया ऑ एन, एडजेक्टिव दिया हमने ऑनेस्ट, नाउन दिया हमने बॉय। अब देखो कि एन किसके लिए आया है? बोलो बॉय के लिए। साउंड किसका ले रहा है? ऑनेस्ट का। अगर यहां पे बॉय रहेगा ही नहीं, जैसे एग्जांपल यही था ना बाबू, सुधीर इज एन ऑनेस्ट, यही था example, Sudhir is an honest. Honest क्या है बाबू? एडजेक्टिव। एन किसके लिए आया? तो एन काम किसे करता है? बॉय का। अब यहां पे बॉय है ही नहीं, मैन है ही नहीं, यहां पे कोई वर्ड है ही नहीं। अब बताओ कि एन ऑनेस्ट के लिए आता है क्या? नहीं ना। क्या सिद्धांत दिया था? अगर नाउन है तो आर्टिकल होगा, नाउन नहीं तो आर्टिकल भी नहीं होगा। तो अब बताओ Sudhir is an honest, right हुआ कि रॉन्ग हुआ? गलत हुआ ना। अगर इसको सही करना है तो या तो एन हटा दूं, या तो एन हटा दूं, अब सेंटेंस सही हो गया। क्यों भाई? सुधीर ऑनेस्ट है। या तो मैं कर दूं Sudhir is an honest boy, देखो ना अब राम और सुधीर कर दिया, एक ही बात है। Sudhir is an honest boy, अब ये बॉय के लिए एन आया है, साउंड इसका, काम इसका, समझ पा रहे हो सब लोग? तो आपको आर्टिकल तो पचास पढ़ते हो, हजार किताब मार्केट में, हजार टीचर मार्केट में है, लेकिन मैं आपको कॉन्सेप्ट दे रहा हूं। आर्टिकल हजार पढ़ते हो, बस कॉन्सेप्ट आ गया कि आप देखो राम इज एन ऑनेस्ट कि राम इज ऑनेस्ट, इसको समझना आपको है, तब आपका कॉन्सेप्ट बेहतर बनेगा, तब आप बेहतर सीख पाओगे, तब आपका आइडिया लॉजिकल होगा। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट नंबर थ्री देखो, मान लेते हैं कि आर्टिकल आया है, आर्टिकल के बाद मान लो एडवर्ब आ गया है, इसके बाद एडजेक्टिव आया है, इसके बाद नाउन आ रहा है। अब कॉन्सेप्ट क्या देखना है कि भाई आर्टिकल चाहे जितना भी डिस्टेंस हो, आर्टिकल हमेशा नाउन के लिए ही आता है। मेरे बच्चे इस बात को समझ लो, आर्टिकल हमेशा नाउन के लिए ही आता है। अगर नाउन है तो आर्टिकल होगा, नाउन नहीं है तो आर्टिकल नहीं होगा। जैसे मैंने संदेश बोला कि Ram is a very good boy. अब बताओ कि ये जो आर्टिकल आया वो किसके लिए आया बच्चे? बॉय के लिए। साउंड किसका लिया? वेरी का। तो समझ में क्या आया भाई कि आर्टिकल जब भी होगा तो नाउन से पहले होगा। बोलो नाउन से पहले है कि नहीं? साउंड किसका? वेरी का। यही कॉन्सेप्ट समझना हम लोगों को, आर्टिकल का यही जड़ है। अगर इस जड़ को समझ गए तो आर्टिकल आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। बस जानने का प्रयास करें कि आर्टिकल क्या होता है, तब आपका अंग्रेजी बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का एक डाउट होता है कि सर मुझे किसी भी चीज़ का, जैसे आर्टिकल में ए को ए का पढ़ते हैं, ए को एन का पढ़ते हैं, है ना, कब द को द पढ़ते हैं, कब द को दी पढ़ते हैं, एन को अन का पढ़ते हैं, एन को एन का पढ़ते हैं, तो इसके साउंड देखो। बेसिकली बात करूं मैं आपके लिए तो आर्टिकल जो आप पढ़ते हो, आर्टिकल के लिए दो तरह से पढ़ते हो। एक पढ़ते हो इनडेफिनिट और एक पढ़ते हो डेफिनिट, राइट। एक पढ़ते हैं हम लोग इनडेफिनिट आर्टिकल, एक पढ़ते हैं डेफिनिट। इनडेफिनिट में हम लोग अक्सर बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, एक ए और एक एन की बात करते हैं। डेफिनिट में हम लोग टी एच ई द का प्रयोग करते हैं। अब ध्यान दो साउंड की बात, बेसिकली द को हम लोग द भी पढ़ते हैं और द को हम लोग दी भी पढ़ते हैं। प्रश्न उठता है कि द कब पढ़ते हैं और दी कब पढ़ते हैं। मुद्दा ये है, बहुत सारे बच्चे इसे फंस जाते हैं कि सर द कब बोलेंगे, दी कब बोलेंगे। ध्यान देना, अगर तुम्हारा साउंड कॉन्सोनेंट हो, अगर तुम्हारा साउंड कॉन्सोनेंट हो तो इस द को दी बोलना, द को द बोलना, साउंड का वो कॉन्सोनेंट। जैसे सर हमने यहाँ पे लिखा बॉय, अब बॉय के पहले द लगाया तो इसको पढ़ेंगे द बॉय। अब दी का बोलना जब तुम्हारा साउंड वोकल साउंड हो। क्या बच्चे कहा? वोकल साउंड। जैसे लिखा हमने एप्पल, एप्पल के पहले द लगाया तो इसे द एप्पल नहीं बोल के दी एप्पल बोलना। बात समझ में आ रहा है? मैक्सिमम बच्चे इसे प्रॉब्लम करते हैं, द एप्पल दी एप्पल, तो हम लोग दी एप्पल बोलेंगे और यहाँ पे द बॉय बोलेंगे। अब देखो ए का साउंड, ए का साउंड अ और ए का साउंड ए, एन का साउंड अन और एन का साउंड एन। अब ऐसा क्यों सर? तो ध्यान देना बच्चे, ए का साउंड ए त, आ तब होता है 90% जगह पे नॉर्मल बोलचाल में ए का साउंड अ होता है। अगर ए का साउंड ए बोलना है तो उस चीज को आप स्ट्रेस करना, जब आप स्ट्रेस करते हो तो ए का साउंड ए बोल सकते हो। जैसे I have a pen, I have a pen, I have a pen, I have a pen, a boy coming to meet you, a boy coming to meet you, a boy coming to meet you. तो ए जब बोलेंगे तो ये वन का वीकर फॉर्म होगा, और अ बोलेंगे तो ये भी वीकर है लेकिन ये शॉर्ट और वीकर हो गया। I have a pen, I have a pen, a boy coming to meet you. तो ये फर्स्ट स्पोकन के लिए हम लोग ए को अ बोलते हैं, इसलिए 90% जगह पर आप ए को अ बोलना, ए तब बोलना जब स्ट्रेस करना हो। एन की बात करें, अन, अन कब बोलते हैं तो 90% आप एन को अन बोलना और 10% आप एन बोलना जब स्ट्रेस करना होगा। जैसे हमने बोला है एन आस, अनास, है ना, दे, दे, है ना, जब बोलते हैं मान लो बोला हो this is an ass, है ना, I I have eaten an apple, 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 तो an एप्पल। तो आपको साउंड बेसिकली हम लोग अन ही बोलते हैं, लेकिन ये साउंड बोलचाल में I have eaten an apple, तो an apple, an apple, an apple, an apple, an apple, है ना। तो एन तब बोलेंगे जब स्ट्रेस करना हो, I have eaten an apple, I have eaten an apple, right. तो दोनों एन एन में फर्क नहीं है, बस ये साउंड का थोड़ा सा फर्क है, इसको ध्यान देना। तो 90% जगह पे आपका साउंड थोड़ा सा टोन्ड होना चाहिए, इसलिए अन बोलना ज़्यादा फोनेटिक है, ज़्यादा बढ़िया है, आप बेहतर तरीके से अंग्रेजी बोल सकते हो। तो I hope आपको समझ में पॉइंट आ गया होगा, बेहतर कर सकते हो काम। आगे के लिए आप इसको क्या करो कि बारीकी से हज़ार लोगों से डिस्कस करो, तब आपका नॉलेज और बढ़ेगा और बेहतर होगा। और इस तरह से आप सीखते जाओ। मैं dharmendra sir आपको सिखाता रहूँगा। हमने आर्टिकल नहीं पढ़ाया आपको, हमने आर्टिकल का वो गुर दिया है, वो ट्रिक्स दिया है, जिसके माध्यम से आप कॉमन मिस्टेक नहीं करोगे कि Ram is a honest, या राम इज एन ऑनेस्ट, या राम इज ऑनेस्ट, ये क्या सही है, इसके लिए आप बारीकी से देखिए। मैं dharmendra sir हमेशा आपको देता रहूंगा। Thank you very much.